शक्तिमान और krrish जैसे superhero भारत में लोकप्रिय होने से बहुत पहले देश की पहली ऑनस्क्रीन superhero एक महिला थी। 1935 में Hunterwali ने दर्शकों को एक नकाबपोश सतर्क व्यक्ति से परिचित कराया, जिसका किरदार Fearless Nadia ने निभाया था, जो एक ऑस्ट्रेलियाई भारतीय अभिनेत्री और स्टंटवुमन थी, जिसका असली नाम मैरी एन इवांस था। वाडिया मूवीटोन द्वारा निर्मित इस फिल्म में नादिया को एक राजकुमारी के रूप में दिखाया गया था, जो एक अपराध से लड़ने वाली नायिका बन जाती है। अपने जानलेवा स्टंट के लिए जानी जाने वाली, उन्होंने अपने सभी एक्शन सीक्वेंस खुद ही किए, जिसने दशकों पहले Bollywood में एक बेंचमार्क स्थापित किया। Hunterwali की सफलता ने Fearless Nadia को Bollywood की एक आइकन और industry की पहली स्टंट अभिनेत्री के रूप में अग्रणी बना दिया। 1943 में सीक्वल Hunterwali की बेटी ने उनकी महान स्थिति को और मजबूत किया। उनकी विरासत कायम है क्योंकि आज अभिनेत्रियां उनके निडर नक्शेकदम पर चलते हुए अपने स्टंट करने के लिए प्रशंसा प्राप्त करती हैं।